Hi guys and welcome to soniiworld. तो फ्रेंड, आज मैं आपको बताऊंगी अपने हाथों पैरों को गोरा और मुलायम कैसे कर सकते हैं। स्पेशली सर्दियों में हमारे हाथ पैर भी काले पड़ जाते हैं, ड्राई हो जाते हैं और बहुत ही ज़्यादा रूखे हो जाते हैं। जैसे कि हम अपनी स्किन की केयर करते हैं वैसे ही हमें हाथों और पैरों को भी उतना ही हमें उसको केयर करना पड़ता है। सो फ्रेंड, आज मैं लाई हूँ आपके लिए homeremedy जो कि बहुत ही आसान है और आप इसका लाइव रिजल्ट देख पाएंगे। सो फ्रेंड, जल्दी से स्टार्ट करते हैं कि हम अपने हाथों पैरों को गोरा और मुलायम कैसे कर सकते हैं। सो लेट्स गेट स्टार्ट। तो फ्रेंड, सबसे पहले हमको चाहिए मलाई। ये मैंने आधा चम्मच मलाई ली है, फ्रेश मलाई लेनी है हमको। और आधा ही चम्मच हम इसमें डालेंगे शुगर। ये शुगर थोड़ी दरदरी है, एकदम मोटी नहीं है एकदम। और friend, five to six drops of lemon juice डालेंगे हम। तो फ्रेंड, ये हमारा एक स्क्रब बन के तैयार है। अब हम इसको अपने हाथों पे या पैरों पे जहाँ भी आपको करना है अच्छे से इसको पाँच से दस मिनट तक अच्छे से सर्कुलर मोशन में हम स्क्रबिंग करेंगे अपने हाथों पे। आप चाहें तो पैरों पे भी इसे स्क्रब कर सकते हैं। तो फ्रेंड, मैंने पाँच मिनट तक अच्छे से स्क्रबिंग की थी अपने हाथों पे। अब हम इसे अच्छे से पोंछ देंगे। तो फ्रेंड, मैंने इस हाथ पे जो स्क्रबिंग की थी तो आप मेरे दूसरा हाथ देख सकते हैं कितना डिफरेंस है। आप खुद ही देख सकते हैं एक बारी में ये हाथ की स्किन कितनी सॉफ्ट हो गई है और स्किन, इस हाथ का जो कलर है काफ़ी फेयर हो गया है as compare to my right hand. तो फ्रेंड, अब हम बनाएंगे मॉइस्चराइजिंग क्रीम। आप कोई सा भी साफ कंटेनर ले लें। हमें लेना है वन टीस्पून, एक छोटा चम्मच वैसलीन। और फ्रेंड, हमें चाहिए होगा एलोवेरा जेल। आप चाहे तो केसर चंदन वाला ले सकते हैं या फिर जो ग्रीन वाला आता है आप वो भी ले सकते हैं। जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप ले सकते हैं। मार्केट बेस वाला ही आपको एलोवेरा जेल लेना है। और फ्रेंड, हमें एक लेनी होगी विटामिन ई की कैप्सूल। आप इसकी जगह बादाम का तेल या ऑलिव ऑयल भी ले सकते हैं। और फ्रेंड, हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच कोकोनट ऑयल और वन टीस्पून करीब डालेंगे हम इसमें ग्लिसरीन और सारे इंग्रेडिएंट्स को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। हमारी मॉइस्चराइजिंग क्रीम तैयार है। आप चाहें तो इसमें कोई भी एसेंशियल ऑयल डाल सकते हैं। यहाँ मैं इसमें orange and lemon essential oil डाल रही हूँ। हाथों पे पैरों पे लगाएंगे। ये बहुत ही अच्छा है और आप इसे दो से तीन महीने तक स्टोर कर सकते हैं। फ्रेंड, आई होप आपको आज की रेमेडी पसंद आई होगी कि हम अपने हाथों पैरों को मुलायम कैसे कर सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा इजी है। पहला स्टेप था स्क्रबिंग, जो कि हमारे हाथों से जितनी भी डेड स्किन होती है रिमूव करता है, बट हमारे स्किन की जो हमारे हाथ और पैरों की स्किन होती है उसे ड्राई नहीं करता है। एंड सेकंड थिंग, मैंने जो एक होममेड मॉइस्चराइज़र बताया था वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। आप जितने भी मार्केट बेस्ड मॉइस्चराइज़र लेंगे उससे कई गुना अच्छा है और आप इसे दो से तीन महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं।
सो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और रात को सोने से पहले ही करना, क्योंकि सुबह हम अपना जो है हमारा काम में इतने बिजी रहते हैं तो हमारा हाथ कहीं ना कहीं भी झाड़ू पोछा बर्तन इसी में लगा रहता है। तो आप रात को ही करें। मैंने भी किया है, आप देख सकते हैं मेरे हाथ काफ़ी सॉफ्ट हो गए हैं। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सो आई होप आपको आज की रेमेडी पसंद आई होगी। पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और मैं आपसे मिलूंगी किसी नई homeremedy, नई डीआईवाई या नए किसी स्किन केयर के साथ। Till then bye bye and stay healthy, stay beautiful. Bye bye.